कृषि बिल को लेकर कुछ दिन पहले कांग्रेस की जयपुर के शहीद स्मारक पर एक सभा हुई थी। उस सभा में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट दोनों आए थे। सचिन पायलट जब बोलने के लिए खड़े हुए तो सचिन पायलट जिंदाबाद के नारे लगने लगे। उसके बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत उखड़ गए थे और उन्होंने अपना गुस्सा मीडिया पर उतारा था। एक दिन बाद हम कांग्रेस के एक बड़े नेता जो सरकार के हिस्सा है उनके पास गए थे। वो कहने लगे कि देखो किस तरह से गुजर माहौल खराब करते हैं, गुजर हॉस्टल से चले आते हैं और सचिन पायलट जिंदाबाद के नारे लगाते हैं। मैंने उनसे कहा था कि कोई वहां पर गुजर नहीं था। उसके बाद मैंने उन्हें फुटेज दिखाया, उसमें हरीश यादव जो कि वैशाली नगर से आते हैं और चोपड़ा थे जो जाटी जा, जाति से हैं, वो नारे लगा रहे थे। जाति आधारित यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि सचिन पायलट के खिलाफ एक बार फिर से दिल्ली से लेकर जयपुर तक साजिश की जा रही है। साजिश की बात आचार्य प्रमोद कृष्णन ने कही है, मैं उस बात पर नहीं आ रहा हूं, बल्कि यह कह रहा हूं कि लगातार इस तरह से एक माहौल बनाया जा रहा है कि गुजरों के कुछ लड़के हैं जो हर जगह सचिन पायलट के जिंदाबाद के नारे लगाते हैं और वही उन्होंने रूपनगढ़ और मकराना में लगाए हैं। हमें इस साजिश को समझना होगा। ये कोई पहली बार हो रहा है ऐसा नहीं है। मुझे याद है उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे का वह दौर था जब राजस्थान में पत्रकारिता में मैं आया था, तो इसी तरह की बातें जो हैं वो जाटों के बारे में कही जा रही थी जो आज गुजरों के बारे में कही जा रही है। जब सचिन पायलट का नाम आया था मुख्यमंत्री बनने के लिए, तब भी कहा जा रहा था कि देखो गुजर कितने बदमाश हैं, अगर कोई गुजर मुख्यमंत्री बन जाएगा तो न जाने क्या होगा। इसी तरह की बात उस वक्त कांग्रेस का एक गुट जाटों को लेकर कह रहा था कि उस समय हर तरफ एक मांग हो रही थी कि जाट मुख्यमंत्री बनना चाहिए। तब कहा जा रहा था कि जाट इतने बदमाश है, बताओ मुख्यमंत्री बन जाएगा जाट तो क्या होगा। दरअसल इस तरह की एक साजिश रचने की परंपरा हो गई है, जबकि ऐसा नहीं है। सचिन पायलट पाली जाते हैं तो वहां भी सचिन पायलट के जिंदाबाद के नारे लगते हैं, जहां पर गुजर नहीं है। जोधपुर जाते हैं वहां लगते हैं, कोटा जाते हैं वहां लगते हैं। तो इस तरह से इस साजिश के सिरे को समझना होगा, किस तरह से जयपुर से लेकर दिल्ली तक यह बात पहुंचाई जा रही है कि सचिन पायलट के साथ सिर्फ गुजर है। ये एक बदनाम करने की एक कोशिश है, जबकि ऐसा है नहीं। हाँ, ये सच है कि गुजर जाति के ज़्यादा समर्थक उनके साथ हैं, ये किसी भी नेता के साथ होता है और जाति हमारी व्यवस्था की एक सच्चाई है। चाहे मरण हो, जीवन हो, विवाह हो, किसी भी तरह की अगर यज्ञोपवीत संस्कार होते हैं तो उसमें बेटी और रोटी का रिश्ता जाति से होता है। अगर जाति सच्चाई नहीं रहती तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जहां से चुनकर आते हैं वो माली बहुल क्षेत्र नहीं होता। मुख्यमंत्री निवास में सबसे मजबूत अधिकारी माली जाति का नहीं होता।
ये कहने का बिल्कुल मतलब नहीं है कि सचिन पायलट गुजरों की राजनीति करते हैं और अशोक गहलोत माली जात की राजनीति करते हैं, बल्कि एक स्वाभाविक होता है कि जातियां नेताओं से जुड़ जाती हैं। क्या ये सच्चाई नहीं है कि पूर्व उपराष्ट्रपति भैरव सिंह शेखावत जब तक राजस्थान की राजनीति में रहे, बड़ी संख्या में राजपूत बीजेपी से जुड़े रहे, तो क्या वह राजपूतों के नेता थे? लेकिन इस तरह की एक साजिश की जा रही है किसी तरह से बदनाम करने की, जिसमें सच्चाई नहीं है। बड़ी संख्या में कृषक जातियां, चाहे मीणा हो, गुजर हो, जाट हो, दलित हो, मुस्लिम हो, सचिन पायलट के फॉलोअर हैं। यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि लगातार इस तरह के एक माहौल बनाया जा रहा है, उस माहौल में सचिन पायलट को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। अब दूसरी बात यह कही जा रही है कि जितने विधायक उनके पास हैं सोलह सत्रह, वह इसलिए हैं क्योंकि सचिन पायलट गुर्जर के वोट से उनको जिता सकते हैं, जबकि यह भी सच्चाई नहीं है। हेमाराम चौधरी गुर्जरों के वोट से नहीं जीतते हैं, वो जीतते आ रहे हैं। दीपेंद्र सिंह शेखावत पहले से जीतते आ रहे हैं, गुर्जरों के वोट से नहीं जीतते हैं। मुकेश भाकर के पास भी इतने गुर्जर नहीं है कि वो जिता दें। जबकि इसके उलट चाहे शकुंतला रावत हो, इंदिरा मीणा हो, ममता भूपेश हो, ऐसे बहुत सारे लोग हैं। रमेश मीणा भी गुर्जरों के वोट से नहीं जीतते आए हैं, वो बसपा से भी जीतते रहे हैं। बहुत बहुत सारे ऐसे विधायक हैं जो गुर्जरों के वोट से जीतते आए हैं, सचिन पायलट की वजह से जीते हैं, जो आज अशोक गहलोत के खेमे में हैं। तो इसलिए इस, इस तरह का इस तरह के आरोप नहीं लगाए जा सकते कि वही विधायक हैं जो गुर्जरों के वोट से जीते हैं। सच्चाई यह है कि सचिन पायलट के साथ जो विधायक हैं वो जीतने और हारने के गणित से अलग हटकर उनके साथ अभी भी बने हुए हैं, इसलिए इस तरह की बात फैलाई जाती है। इसीलिए आचार्य प्रमोद कृष्णम ने कहा है कि वहां स्टेज से उतारना कोई सामान्य घटना नहीं थी और इसलिए उसे साजिश करार दिया है। यह भी बात है कि अगर स्टेज से नहीं उतारा जाता तो इस तरह से नाराजगी नहीं फैलती सचिन पायलट के समर्थकों में और नारेबाजी भी नहीं होती। अगर नारेबाजी नहीं होती तो राहुल गांधी की सभा भी नहीं बिगड़ती। इसलिए सभा बिगाड़ने का जो दोष है कांग्रेस के किन नेताओं पर है, उस पर विचार किया जाना ही चाहिए। और कहा जा रहा है कि कांग्रेस आलाकमान ने इसे बेहद गंभीरता से लिया है और पूरी रिपोर्ट मांगी है। Rajasthan Tak के लिए जयपुर से शरद कुमार।